पर उन सरसे मैं बाचीत करूँगा लेकिन अब एक और खास पेमान वाज़साद मौजूद है चौतिती मही में नारायन हेल्थ के मुनाफ़े में 10% तो आए में 5% की बड़ोतरी हुई है 23% के साथ मार्जिन फ्लैट रहे हैं नतियों पे खास सर्चा के लिए माज़सा नारायना हेल्थ की ग्रुप CFO संधिया जे मैं मौझूद हैं संधिया मैं नमशकार स्वागाद अबकर कर्करम में इस क्वाटर के नंबर्स वैसे तो इन टोटल बढ़िया दिखाई पड़ रहे हैं बस एक ही चीज़े इस पर अटक रहा हूं मैं वह इसके मार्जिन आप क्यू ऑन क्यू देखें या वाय इंडिया लेखेंगे या फिर इंडिया लेखेंगे दो जगों पर हमने मार्जिन एक्सपैंशन देखा रहा हूं में फुरे सांथ का लेंगे फॉरे सांथ का मार्जिन था 22.8 अभी 24.5 है और अब इस तो पाइज है को आई इंडिया का इंडिया में भी हमने जैसे अपने तो मार्जन की कहानी अगर हम उस पे गौर करेंगे तो हम उसके हैं जो काम किया है अपने एफिशेंसी पे अपने तूपूट मैक्सिमाइजेशन पे और प्राइस पे इंपक्त ना लिये कॉस्ट पे काम करके हमने मार्जन एक्सपैंशन किया तो अन्दे मार्जन पे हम पर्फॉर्मेंस पॉसिटिव ही बोलेंगे बट आपका कमेंट एंकम है माम रीजन वाइस क्योंकि और बैंगलाओर कोलकता और जो इस्टन जोन है वो तो बहतर करी रहा है लगातार यह जो नए एरियास थे जो नौर्ट साइड पर हैं वेस्ट साइड पर हैं इनका एक्सपैंशन किस तरह का भी आप देख रहे हो यहां से जो रेविन्यू स्ट् अबिस्टियों को जो एक है जो ने निए दोनों को मिला कि हमारा बीटा अभी अब देन्ली ऑस्टिल ऑलरी डबल डिजिट पॉसिटिव बिटा में था इस प्वाटर गुरूग्राम एस्पितल ऑर भी पॉसिटिव एपिटा की जोन में आ गया है इसकी वाजे से हम बोल सक कि दिली का ग्रोथ और मार्जिन एक्सपंशन दोनों में अस पर प्लान अभी चलना शुरू जा है अगर हम वेस्ट में देखेंगे तो अम्दाबार में परफॉर्मान्स इस वाइड होती है मुंबाइ फिर भी हमारा थोड़ा मार्जिनरी नो चल रहा है इं तरम्स अव अर्म पॉइंट अप्यू बट प्लारिफा किया है इसका सोशियल और मुझेंट है वीजा वी इसका पॉमर्शियल और सो इसकी वजह से उसमें हमेशाओ पॉस और मार्जिन का बैलंस वैसा रहता जो अब्रेकवन हम जरूर अची पर लेंगे मर्वी इसकार अलसों वी ऐड लेक्वन नंबर फोर निक्स्त कॉर्टर दो निक्स्त कॉर्टर नो दू में एंटेम ब्रेकवन तो सुद्धाय मार्रा इसक्शून पर दूशन वी चुरूब हो थाया है यहां पर आपक्रांशन एक और चीज़ संधिया मैं जो एवरेज रिविन्यू पर बेड के नंबर में देख रहा था तो नॉर्दन मार्केट्स आपको एक बहुत स्ट्रॉंग नंबर वहां पर दे रहे हैं बाकी इंडियन प्रेजन्स के बाद सबसे ज़्यादा रिवन्यू आपको वहीं से ही हासिल भी हो रहा है नॉर्टन मार्केट में रिलाइजेशन लेवल्स भी उस लेवल पे चंते हैं कॉस्ट सी उस लेवल्स पे चलते हैं हम अज़ फिलासोपी अफ़र्डबिटी पे फोकस करते हैं इसलिए अगर हमारा अबरेज रिवन्यू पर पेशेंट का एक्स्पैंशन आता है वो आता है एफिशियंसी से जैसे हम फास्टर टरनरांब, फास्टर टूपल, बेटर पेयर, बेटर स्पेशलाइजेशन सो उसमें से हम अपना अबरेज रिवन्यू पर पेशेंट बढाने की कोशिश करते हैं प्राइस पे नहीं करते हैं तो उसके वज़े से हमारा A.R.P.P. ग्रोप जो है वो हमेशना देरे-देरे की ग्रोप होता है और वो अफ़र्डबिलिटी पे डिपेंड करता है तो जहां पे हम जिस मार्केट में उपरेट करते हैं वो हमें लगता है कि लार्जर पॉपलेशन के लिए अफ़रडबिल है इसलिए हम इंटर देनी साउथ को नौट के लेवल पे लेके जाने का टार्गेट नहीं कर रहे हो जो मार्केट के लिए रेलेवेंट है वो प्रैस पे हम औरेट करेंगे और Sandhya मैं केमन के परफॉर्मेंस की मैं देख रहा था वाय वाय बहुत अच्छा नंबर वहां पर आता हो दिखाए पड़ा है operationally भी और otherwise भी so उसको आप further कैसे expand होता हुआ देख रहे हो वहां पर क्या आपका outlook है एक तो है कि हम तब hospitals में capabilities आड़ कर रहे हैं जैसे कहीं पर लिनाइग का लिनाइग दाना है कहीं पर एक्स्ट्रा बेड्स लगाए हैं तो सब hospitals में capability growth है new assets है new revenue generation opportunities है तो उसके जएसे वहां से एक level का growth हमारा आएगा और दूसरा जैसे हमने हमेशा हमेशा हमने throughput और efficiency के बारे में बात किया है तो वहां से ज़ादा demand process कर पाएंगे है और वहां से एक level का growth आएगा वह ओर और आउटलुक है वह एक बात हमको याद रखना है कि COVID के पिछले up to F523 काफी सरा COVID का backlog impact भी था तो देफोर इंडस्ट्री में वह बहुत high level of growth था वह level of growth अभी इंडस्ट्री में अपड़ेगा हम ऐसे anticipate नहीं कर सकते तो वह एक moderation हम देखेंगे पुरे इंडस्ट्री में Secondly, क्योंकि हमारे सारे capacities constructed capacities हैं तो जैसे अभी हमने construction शुरू किया है तो कुछ साल लगेंगे उनको आने में तो वह एक बड़ा growth जो आता है capacity add होने की वज़ो से वह आएगा only after हमारे जो आता हमारे जो बन रहे हैं वह लाइव होंगे तभी उसका growth impact हमारे bottom line में आए हमारे numbers में आएगा Okay Jammu के वारे में Jammu हमारे लिए एक social initiative है Okay Shri Matav Vaishnagadevi Shraingodh के साथ jointly काम के तो है Okay To be able to serve the population of JNK So the entire model is a social model So हम पे growth के इसलिए आरहा है क्योंकि हमने hospital में काफी strong capabilities built किये हैं और all of Jammu and Kashmir में यह one of the very renowned go-to hospitals है for very advanced quality care So उसके वज़े से हम Jammu में एक अच्छा traction देख का रहे हैं और additional capacity भी अभी build हो रहा है Jammu में वहां पे एक medical college भी announce हुआ है तो इसकी वज़े से वहां पे from serving the people of Jammu and Kashmir काफी सारा development हम देख पाएंगे और फिर से बहुत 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 शुप कामना है बढ़े है numbers को mention करने के लिए और बताने के लिए और कुछ और शेयर हैं उनके ओपर भी बाचीत करते हैं छोड़ेस ब्रेक के उस पार करने के लिए और शेयर हैं पार